आप सभी को नमस्कार, मैं आपका दिग्विजय और baba ki khari khoti पे आप सभी का स्वागत है। मेरे साथ हैं लखनऊ से संदीप आर के सिंह। संदीप सर नमस्ते।
नमस्कार भाई साहब, क्या हाल है दिग्विजय जी?
कैसे हैं भैया?
जय श्री राम।
बढ़िया, जय श्री राम। मैंने आपसे ना एक बड़े ही ज्वलंत मुद्दे पे एक बात करनी है। हमारे बड़े ही सम्मानित, बड़े सीनियर पॉलिटिशियन हैं संजय राउत जी। कल उन्होंने bollywood और महाराष्ट्र मुंबई को लेकर एक बड़ा ही खतरनाक सा बयान दे दिया है। बयान था कि Mumbai is no more safe for politicians, industrialist and celebrities. किसी जमाने में मुंबई तो एकदम सेफ हेवन होता था, ओए होए क्या बातें थी मुंबई की, हैं, यहाँ स्वर्ग वाला माहौल था, राम राज्य था चारों तरफ, लेकिन अब तो ये सरकार एकदम फेल हो गई है। और देवेंद्र फडणवीस होम मिनिस्टर महाराष्ट्र को मतलब डिसमिस नहीं करना चाहिए, उनको बर्खास्त करना चाहिए, राज्यपाल को उनको दौड़ा दौड़ा के मारना चाहिए और भगा देना चाहिए। इस टाइप का मतलब बड़ा ही मतलब एक कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट था। इस पे आपका क्या स्टैंड?
देखो संजय राउत जो है बड़े नॉटी हैं, ठीक है, तो उनसे ये उम्मीद की जा सकती है कि वो इस प्रकार की बात कर, हाँ वो स्वयं नॉटी हैं, उन्होंने अपने आप को नॉटी घोषित कर रखा है।
हाँ, he is a very naughty boy.
खैर, तो मुंबई आजकल संजय राउत जो है वो शरद पवार की गोदी में खेलते हैं और उद्धव ठाकरे को भी उनकी गोदी में ले जाके बिठा दिया है। संजय राउत का ही मेन योगदान माना जाता है, ठीक है। तो शरद पवार वो हैं कि जिनके कार्यकाल में मुंबई में बम ब्लास्ट हुए थे जब वो मुख्यमंत्री थे, ठीक है।
जी।
भाई गुजरात में मोदी जी का बहुत नाम लिया जाता है ना कि 2002 में आप मुख्यमंत्री थे और ये कांड हो गया था, वो कांड हो गया था। मुंबई में जब बम ब्लास्ट हुए, दंगे हुए, तब कौन मुख्यमंत्री था? शरद पवार थे ना। तब मुंबई सेफ थी, ठीक है। तब ये लोग खांटी दुश्मन हुआ करते थे शिवसेना और तब एनसीपी, पर तब भी सेफ थी। खैर चलो, जब अंडरवर्ल्ड का खुलेआम तांडव चल रहा था, वहां गैंगवार हो रही थी, छोटा राजन, Dawood Ibrahim और हाजी मस्तान और उसके बाद करीम लाला और दुनिया के जितने थे, पूरा सत्तर हाजी मस्तान, अस्सी करीम लाला, नब्बे दाऊद, हाँ तब तब बहुत सेफ था, तब बहुत सेफ था मुंबई, ठीक है।
पूरा अंडरवर्ल्ड, पूरा माफिया बॉम्बे से ऑपरेट करता था।
खैर इसमें शिवसेना का ही, बाला साहब ठाकरे का ही योगदान था कि ये सफाई हुई अंडरवर्ल्ड की पुलिस के द्वारा।
जी।
चलो दो सन 2000 के दशक में मुंबई बहुत सेफ था, जब इसी छियानवे संतानवे में गुलशन कुमार जी की हत्या हुई थी, गोलियों से भून दिया गया था जब मंदिर से बाहर आ रहे थे।
जी।
और बताया जाता है कि उसके अगले दिन इसी Baba Siddiqui और इसी इन्हीं सब के यहाँ पे एक पार्टी हुई थी bollywood की, जहाँ पे सबने ठहाके लगा के हंसे थे कि निपट गया।
जी, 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 जी।
नदीम नदीम के यहाँ पार्टी हुई थी, नदीम श्रवण के जो गाने हम लोग सुना करते थे।
नवीन चौहान।
वैसे नदीम के ज्यादातर गाने जो है पाकिस्तान से आते थे, महेश भट्ट भी उन्हीं का लिंक था।
Yes, yes.
आप आशिकी ये वो जितने गाने सुन लो सब पाकिस्तानी गानों की कॉपी है। खैर तो वो कनेक्शन वहां से भी आता है, ठीक है। उसके बाद आपको पता है एक कहो ना प्यार है जब रिलीज हुई तो ऋतिक रोशन अचानक से देश के बहुत बड़े सुपरस्टार आ गए थे। तब तक शनै शनै धीरे धीरे गोविंदा, सनी देओल, इन जैसे अनिल कपूर, इन जैसे हिंदू जो सुपरस्टार्स थे इनको साइड कर दिया गया था और देश में फिर तीन ही सुपरस्टार थे, एक सलमान, शाहरुख, आमिर, और एक चौथे को बहुत कोशिश किया जा रहा था लॉन्च करने का, बहुत बाद में बहुत मुश्किल से लॉन्च हुआ सैफ अली खान। उसकी दस साल फिल्में फ्लॉप हुई हैं। वो सन बानवे में, इक्यानवे में उसकी पहली फिल्म आई थी और दो हजार एक में उसकी पहली हिट मूवी आई थी। तो ये हाल था तब, लेकिन उसके पीछे लगे हुए थे, तो कहाँ से आता है ये, ठीक है। तो ऋतिक रोशन जब सुपरस्टार बने अचानक से रातों रात, क्योंकि उस पर कहो ना प्यार है, क्योंकि वो कोई रोक नहीं पाए, भाई टैलेंट था बंदे में, ठीक है।
कहो ना प्यार है के बाद। जी।
उसके पिताजी पे गोलियां चलाई गई, राकेश रोशन पे, मरते मरते बचे, ठीक है।
जी, राकेश रोशन।
और सिर्फ ये बताया गया कि इनसे पैसे मांगे गए थे अंडरवर्ल्ड ने, और अंडरवर्ल्ड भाई राकेश रोशन सन सत्तर साठ उनके पिताजी भी फिल्मों में थे, रोशन जो बहुत बड़े संगीतकार थे वो फिल्मों में थे, वो लोग सन पचास साठ से चित्रलेखा नाम की बड़ी और बहुत बढ़िया गाने दिए रोशन ने, ठीक है।
थर्ड जनरेशन
ये लोग तब से फिल्मों में, इनको नहीं पता था माफिया किस तरीके से वर्क करता है। राकेश रोशन स्वयं हीरो भी रहे, एक्टर भी रहे, फिल्में बनाई, फिल्में उनकी बहुत सुपर हिट रही।
जी।
राकेश रोशन का रिकॉर्ड है कि भैया जितनी फिल्में डायरेक्ट की सिर्फ एक फ्लॉप हुई है, किंग अंकल, बाकी सब सुपर हिट रही हैं। तो पैसे तो वो देते रहे होंगे। उनकी समस्या ये थी कि एक हिंदू सुपरस्टार पैदा कर दिया उन्होंने, और जो कि बहुत बड़ा खतरा था सलमान, शाहरुख और आमिर, और मतलब bollywood में मुसलमानों के वर्चस्व को तोड़ने के लिए Hrithik Roshan as a Hindu superstar, that was a problem, इसलिए गोली चलाई गई, ठीक है। और बताऊं नन्हे, एक आदमी पे और गोली, तीन ही लोगों पे bollywood में गोली चलाई गई। एक गुलशन कुमार हो गए जिनकी हत्या कर दी गई, राकेश रोशन हो गए, तीसरा आदमी था राजीव राय।
बच गए।
राजीव राय कौन, कोई नाम भी नहीं जानता होगा।
नहीं।
विश त्रिदेव फिल्म, जैकी श्रॉफ, अनिल कपूर वाली और नसीरुद्दीन शाह वाली, त्रिदेव, ठीक है, सुपर हिट गाने उसके, super hit movie.
हुँ। जी।
Vishwatma super hit movie, ठीक है।
यस।
उसके बाद गुप्त, बहुत हिट मूवी, बॉबी देओल वाली। Mohra, Akshay Kumar, Sunil Shetty, super hit movie, उस पे गोली चलाई गई। उस पे क्यों गोली चलाई गई? वो सिर्फ हिंदू एक्टर से साथ काम करता था, खान लोगों को पूछता नहीं था। और एक से एक जबरदस्त हिट, सस्पेंस थ्रिलर, जबरदस्त म्यूजिक वाली फिल्में लगातार दे रहा था। उसका अपना म्यूजिक डायरेक्टर था विजू शाह, उस पर गोली चली, विजू शाह और राजीव राय दोनों गायब bollywood से, वो स्वीडन और डेनमार्क वगैरह चले गए। और फिल्मों में एक हीरोइन हुआ करती थी सोनम, त्रिदेव में काम किया था, उन उनसे शादी की उन्होंने, वो चले गए। बाद में आए, एक दो फिल्में बनाई, नहीं सक्सेसफुल हुई, ठीक है। तो राजीव राय का करियर खत्म। हिंदुओं पर हिंदुओं का वर्चस्व तोड़ने के लिए और अपना कब्जा बनाए रखने के लिए ये सलीम जावेद पे अभी कुछ दिन पहले एक डॉक्यूमेंट्री आई है कि इन लोग करे बहुत ये थे कि फिल्मों के पोस्टर पे अपना नाम लिख देते थे, रिटर्न बाय सलीम जावेद, ये वो, डायरेक्टर से लड़ लेना, हीरो एक्टर से लड़ लेना, राजेश खन्ना को बोलना तुम्हारा करियर खा जाएंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, धर्मेंद्र को बोल दिया था, सबको बोल दिया, जीते पता नहीं किसको किसको बोल दिया था।
फ़िल्में हिट हो जाती हैं।
किसके दम पे भाई? हाजी मस्तान की बैकिंग पे गुंडई करते थे ये bollywood में, दोनों के दोनों, सलीम खान जो सलमान खान के पिताजी और जावेद अख्तर जो फरहान खान के पिताजी, ठीक है, गुंडई करते थे ये लोग।
फरहान अख्तर के फादर।
और ये ब्रैट्स, इनको मतलब शुगर कोटिंग की जाती इनके नाम पे, ये विशुद्ध गुंडई करते थे ये लोग। क्या लिखते हैं क्या नहीं लिखते वो एक अलग कहानी है, कलाकार होना अपनी बात है, पर अपना दबदबा वर्चस्व कि हमने एक कहानी लिख दी, तुमने एक्टर मना कैसे कर दिया हमारी फिल्म करने से, करियर खा जाएंगे, ये इन लोग के इंटरव्यूज हैं इस तरीके से, दबंगई थी इन लोग की, ठीक है भाई। किसी हीरो को नहीं तुम्हारी स्टोरी समझ में आई, नहीं करेगा, क्या तकलीफ है, हमारी फिल्म कैसे मना कर दी, ये इन लोग का चलता था सन 70-80 के दशक में। तो ये इस तरीके से, उस जावेद अख्तर सलीम खान का तो पता ही है कि पूरा सेकुलरिज्म की धारा बहाई और एंटी हिंदू जितने फिल्में बनाई, और विलेन जो है हिंदू ही रहेगा, टीका लगाए रहेगा, और रहीम चाचा बड़े अच्छे रहेंगे, और हिंदू को भगवान से लड़ने वाला। आप अपने भगवान देवता की मूर्ति के सामने खड़े होकर उससे तू तड़ाक करिए, ये कंसेप्ट सलीम जावेद का दिया हुआ है। दीवार फिल्म से शुरू हुआ, फिर तो धारा बहा दी इन्होंने कई फिल्मों। तो आप जब भगवान से लड़ लेंगे तो फिर आप सेकुलर हो जाएंगे, फिर आप जनता में आप देखेंगे कि जनता भी वैसी हुई जा रही है कि हम अपने भगवान नहीं मानते, ये है वो है। तो 2014 से पहले तो सब हिंदू सेकुलर ही था ना, जावेद अख्तर का बहुत योगदान। तो पॉइंट है कि जितना हिंदूवाद था उसको खत्म किया गया, गोलियां चलाकर भी खत्म किया गया, और इस प्रकार से मुस्लिमों का पूरी तरह कब्जा हुआ। और फिल्म मेकिंग कोई इंडस्ट्री नहीं है, फिल्म मेकिंग एक पैसे की इंडस्ट्री नहीं है, कोई फिल्म मेकिंग बिजनेस नहीं है, फिल्म मेकिंग जुआ है, सबसे महंगा जुआ है। लग गया तो बहुत बढ़िया, नहीं लगा तो फ्लॉप। जुए में पैसा वही लगाता है जिसके पास पैसा कहीं बहुत ही ऐसे सोर्सेस से आ रहा है। रियल एस्टेट वाले वाशु भगनानी और हीरो के व्यापारी झामू सुगंध और भरत शाह, इन लोग ये लोग पैसा लगा, और ये अंडरवर्ल्ड से जो पैसा आता था ये लगता था। कभी सुना टाटा ने पैसा लगाया अ, फिल्मों में? टाटा जो है, रतन टाटा जी की भी देहांत हुआ है, 105 कंपनी है, जगुआर लैंड रोवर खरीद लिया, फिल्मों में कभी पैसा नहीं लगाया, बिजनेस में लगाया, जुए में नहीं लगाया।
जी। जी।
धीरूभाई अंबानी ने कभी किसी फिल्म में पैसा लगाया?
जुआ कभी नहीं खेला।
कभी नहीं लगाया। फिल्मों में पैसा एक और व्यापारी ने लगाया, डुबा के अपना हाथ जोड़ के चले आए। किशोर बियानी जो आपके ये बिग बाजार वाले हैं, फ्यूचर ग्रुप के, बिग बाजार है ना हर शहर शहर में, उन्होंने एक फिल्म प्रोडक्शन हाउस बनाया था। फिल्मों में पैसा किसने लगाया? पॉन्टी चड्ढा ने, वेव फिल्म्स के नाम से, ठीक है। तो जिसके पास कहीं से बहुत पैसा आ रहा है वही ये सब काम कर।
हाँ, अनअकाउंटेड मनी है, 2 नंबर का पैसा है।
फिल्मों में जुआ, जुआ और फिल्मों में पैसा लगाने का मतलब क्या है? स्टार्स हैं, उनके साथ खड़े हैं, परिवार फोटो खींच रहा है, बाकी अन्य भी चीजें हैं, कास्टिंग काउच और हीरोइन और अमर सिंह और मुलायम सिंह यादव और सब सैफई, सारा नाच। तो ये है और इस बार क्या हुआ, इस बार कुछ उल्टा हुआ है Baba Siddiqui के साथ। जो ये लोग करते थे वो इनके साथ हो गया है। अब मैं आपसे दिग्विजय पूछना चाहता हूँ, इसकी कहानी शायद आपको बेहतर पता है कि नाम आया Lawrence Bishnoi का, तो Lawrence Bishnoi का नाम सलमान खान से बहुत पहले से जोड़ा जा रहा है। कहानी क्या है आखिर? Lawrence Bishnoi ने ही अगर उसने एक्सेप्ट किया है कि मैं, मैंने ये किया है, तो क्यों किया है, उसका इतिहास क्या है? दिग्विजय जरा जानकारी साझा करें।
इसमें ना दो मेन पॉइंट्स हैं। लॉरेंस का दबदबा आज पंजाब, हरियाणा, पंजाब हरियाणा के बॉर्डर से लगता राजस्थान, थोड़ा सा जम्मू, पूरा दिल्ली और दिल्ली के आउटस्कर्ट्स में थोड़ा सा वेस्टर्न यूपी, यहां तक उसका दबदबा पूरा कायम है। और सिर्फ कायम नहीं है, आज उनकी बादशाहत है। और उनको चुनौती यहां देता है दिल्ली में बैठा एक और बहुत बड़ा गैंगस्टर बवाना ग्रुप। पर इन सब चीजों के बाद बवाना ग्रुप का सिर्फ दिल्ली और दिल्ली के आउटस्कर्ट्स में ही सारा बिजनेस है। ऑनलाइन बुकिंग, बेटिंग से लेके बुक्स चलाने से लेके या आजकल आईपीएल का सट्टा हुआ, जुआ हुआ, मेन ये बिजनेस है। और फिरौती और एक्सटॉर्शन, अपहरण, ये इनका मेन काम है। लैंड ग्रैबिंग, लैंड छुड़ाना और मतलब बस ये रियल एस्टेट ये रह गया। Lawrence Bishnoi बिश्नोई कम्युनिटी से आता है, उनके लिए काला हिरन बहुत एकदम भगवान समान है, या ये सब फर्जी बातें, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब कहने की बात है। Lawrence Bishnoi ने सिर्फ और सिर्फ सलमान खान को टारगेट किया अपनी कम्युनिटी का हीरो बनने के लिए। भाई हर कम्युनिटी एक हीरो ढूंढती है और बिश्नोई कम्युनिटी एकदम जैसे नहीं बहुत ही ज्यादा सोफिस्टिकेटेड और एकदम शांति प्रिय कम्युनिटी है। तो Lawrence Bishnoi को अपनी कम्युनिटी का हीरो बनना था, तो उसने सबसे आसान विक्टिम ढूंढा सलमान। कहने को तो उसने कहा कि सलमान खान आए हमारे मंदिर में कुल देवता के सामने हमें बुजुर्गों से माफी मांगे और बात रफा दफा हो जाएगी, पर अंदर खाते से पता चलता है कि नहीं नहीं साथ में सौ दो सौ करोड़ का चढ़ावा भी है। अब सलमान खान जैसा भाई एक्टर, उतना बड़ा सुपरस्टार जो मोदी जी के साथ पतंग उड़ाता है, उसको एक अदना सा तीस साल का लड़का अगर एक धमकी दे कि आजा तुझे जोधपुर में मारेंगे, भाई सलमान खान को मैं जोधपुर में मारूंगा तब पता चलेगा कि हम हैं क्या। भाई Lawrence Bishnoi, इसका मतलब है कि या तो वो बददिमाग है, अकल नहीं है, बच्चा है, तीस साल की उम्र कम है, या तो वो ऐसे बयान इस इन, भाई बददिमागी में दे रहा है, या वो सच में इतनी बड़ी पावर फोर्स हो चुका है कि वो सलमान खान को सीरियसली मार के अपना अपनी हिंदू कम्युनिटी में, अपनी कम्युनिटी में एक सुपरस्टार। भाई शेर सिंह राणा ने क्या किया था, पहले फूलन देवी को मारा, फिर जाके पृथ्वीराज चौहान की तलवार अफगानिस्तान से ले आया। तो रातों रात मुझे याद है उसको हिंदू हृदय सम्राट बना दिया गया था। Lawrence Bishnoi सेम वही काम कर रहा है। भाई एक दो खालिस्तानियों के साथ उसके कुछ झगड़े हुए, कुछ टसल्स थे, उसने एक दो मर्डर करा दिए। फिर उसने बाद सिद्धू मूसेवाले को मारा कि ये प्रो खालिस्तानी है, ये खालिस्तान की बातें करता है। पर उसमें भी सारा का सारा खेल पंजाबी इंडस्ट्री के ऊपर कब्जा था।
अब आ जाते हैं bollywood पे। सलमान खान को इसने धमकी दी, इसका एक फ्रेंड है संपत नेहरा। ये अच्छा, इनकी एक बड़ी अच्छी इसको, ये अपने दोस्तों के लिए बैक करते हैं, स्टैंड करते हैं। संपत नेहरा को इसने भेजा रेकी की और इसके घर पे गोलियां चली सलमान खान। उसमें एक लड़का जिसका इस बार फिर नाम आया मोहम्मद जीशान अख्तर, वो जलंधर का ही रहने वाला है और आज से तीन चार साल पहले एक्सटॉर्शन और ऐसे छोटे मोटे केसेस में इसको पटियाला जेल में भेज दिया गया पुलिस ने अरेस्ट करके। वहां इसकी मुलाकात हुई लारेंस बिश्नोई गैंग से, फिर इनका बड़ा क्लोज हो गया। इनका एक फ्रेंड था अनुज थापन नाम का लड़का, जब सलमान खान के घर पे गोलियां चली हैं तो उसको अरेस्ट कर लिया पुलिस ने। और ऐसा कहा जाता है कि Baba Siddiqui ने पुलिस के साथ सेटिंग बना के उसको इतना टॉर्चर किया जेल में कि उसने फांसी लगा ली, वॉशरूम में जाके, बाथरूम में जाके चद्दर से फांसी लगा ली। उसने खुद फांसी लगा ली कि पुलिस वालों ने जबरदस्ती लटका दिया, जो भी केस था। कल ऐसा सुनने में आ रहा है कि दो भाई हैं, शुब्बू लोनकर और शुभम लोनकर। उसमें शुभम लोनकर या शुब्बू लोनकर के फेसबुक पेज से एक ट्वीट हुआ है, फेसबुक से एक पोस्ट आई है कि हमारे साथ जो गलत करेगा। संदीप जी आपकी ना वीडियो चली गई, मतलब ब्लैक हो गई, तो हाँ आ गए आ गए। तो शुभम लोनकर, शुब्बू लोनकर के फेसबुक पेज से एक वीडियो आई कि पोस्ट आई कि भाई ऐसे ऐसे हमारे साथ जो गलत करेगा हम उसको छोड़ेंगे नहीं, और Baba Siddiqui तो शुरुआत है, जो भी दाऊद गैंग और सलमान का साथ देगा उसका हम यही हाल करेंगे। अब उसमें कल शुभम लोनकर को अरेस्ट कर लिया है पुलिस ने, हैं, और बाकी सारे अब्सकॉन्डिंग हैं। अच्छा, जिन लड़कों ने मर्डर किया है उसमें एक लड़का है गुरमेल बलजीत सिंह। अब नाम गुरमेल बलजीत सिंह, इसका मतलब ही पंजाबी सरदार, सरदार फैमिली का लड़का है, पर रहते हरियाणा में कैथल में है। और बाकी दो लड़के हैं धर्मराज कश्यप और शिव कुमार। शिव कुमार शायद अब्सकॉन्डिंग है, धर्मराज अरेस्ट हो गया है। दोनों बहराइच के यूपी के रहने वाले हैं और तीनों की तेईस साल। आप एक क्राइम का पैटर्न समझो, जिन्होंने सिद्धू मूसेवाला को मारा था वो सारे लड़के उन्नीस से पच्चीस साल, अतीक को मारा उन्नीस से पच्चीस साल, मतलब जितने भी ऐसे मर्डर हो रहे हैं आजकल यूथ वो भी मतलब एकदम उन्नीस बीस इक्कीस बाईस साल के बच्चे कर रहे हैं। तो आप सोचो कि लॉरेंस का आज यूथ में क्या इन्फ्लुएंस हो गया। और इस मर्डर को आप ऐसे मान सकते हो कि सलमान खान को एक ये वार्निंग है कि अभी भी टाइम है, माफी मांग, हमसे जो लेन देन करनी है कर और अपनी जान छुड़ा। और मुझे अब ये लगता है कि इनका अब bollywood पे कब्जा करने का मूड है। इनको ये लगता है कि बहुत मोटा पैसा कमाया जा सकता है bollywood से और बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंशियल हो जाएंगे। भाई संजय राउत ने एक बात कही है कि भाई बॉम्बे इतना सेफ है, मतलब अभी तो फाइनेंस कैपिटल है, तभी तो सारे इंडस्ट्रियलिस्ट बड़े-बड़े यहाँ रहते हैं, सारे बड़े पॉलिटिशियन यहाँ रहते हैं। तो मुझे लगता है कि लारेंस बिश्नोई एंड गैंग को अब दिल्ली की इन आउटस्कर्ट्स में वो मजा नहीं आ रहा, तो अब इन्होंने अपना रुख बॉम्बे की तरफ किया और सबसे आसान है बॉम्बे की फिल्म इंडस्ट्री को कब्जा।
बहुत बढ़िया जानकारी दी दिग्विजय। मुझे अभी तुमने कहा कि दिल्ली में इन लोग को मजा नहीं आ रहा है, इन लोग का सबसे बड़ा नुकसान केजरीवाल ने किया है। केजरीवाल के चक्कर में दिल्ली से सारे व्यापारी भाग गए, सब यूपी चले गए, गुड़गांव चले गए, कहीं चले गए, बस मतलब यूपी में भी आ गए, नोएडा। तो कहने का मतलब कि व्यापारी से ही तो रंगदारी करोगे ना, और किससे करोगे। खैर मोदी जी के आने के बाद तो भाई पूरा वो एरिया भी गृह मंत्रालय के अंदर आता है, अमित शाह जी हैं, तो एक परिवर्तन होता है।
जी। नहीं, मुझे भैया ये लगता है ना कि इनके साथ एक प्रॉब्लम पता है क्या थी दिल्ली में?
हम्म।
दिल्ली में नीरज बवाना गैंग भी उतना ही स्ट्रांग है जितने ये हैं।
हम्म।
और उसमें था क्या कि आपको याद होगा जब काला जठेड़ी पकड़ा गया था सुशील कुमार मर्डर वाले वो जो केस के बाद, तो ये एक ही गैंग है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन दिल्ली में इतनी ज्यादा इनको भाई, दिल्ली है कितनी सी, अब वहां पे दो बड़े गैंग्स जो एक दूसरे के खून के प्यासे हैं, और भाई है क्या land grabbing, extortion, ilegal betting और यही तीन चार मेन धंधे हैं, हैं?
हम्म।
तो आखिर दिल्ली अब मुझे लग रहा है इनको छोटी पड़ रही है, या दिल्ली को होता नहीं कि आपने संतरे का जूस निकाल लिया, इन्होंने दिल्ली को निचोड़ लिया है, अब दिल्ली को और निचोड़ा नहीं जा सकता।
एक बात और है, बंबई में भी तो वैक्यूम है, वहां भी तो अंडरवर्ल्ड का सफाया।
हाँ, और एक्चुअली बॉम्बे में वैक्यूम है, बॉम्बे में वैक्यूम है भाई।
हम्म। और पैसा बहुत है।
जितना जितना माफिया गैंगस्टर था पुराना, वो या तो मर गया या रिटायर्ड हो गया या दुबई और अरब कंट्रीज में भाग गया।
हम्म। हम्म। नहीं नहीं नहीं, वो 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 शिवसेना में, एनसीपी में, कांग्रेस में चला गया ना, उद्धव ठाकरे के साथ चला गया वो सब, और फिर उस कॉर्पोरेटर हो गया।
जी।
भैया मुंबई का कॉर्पोरेटर यूपी के एमएलए से बहुत रईस होता है, रियल एस्टेट खुद ही बिल्डिंग बना रहा है।
हाँ, होता है।
अभी हमारा एक मित्र है, वो बता रहा था कि
नहीं, बॉम्बे का कॉर्पोरेटर मुझे लगता है कि वो उसकी जो पहुंच या उसकी जो इमेज है वो राज्यसभा के सांसद के बराबर है।
हंड्रेड परसेंट वो बता तो रहा हूँ। एक दोस्त है हमारा, वो अ, मुंबई में एक फ्लैट खरीद रहा था बेचारा, मैं कल परसों बात हो रही थी, तो वो चार छह साल से उसने कुछ पैसे डाले हुए थे, बिल्डर ही गिरफ्तार हो गया, पूरी फैमिली गिरफ्तार हो गई। और ये था कि आधी बनी हुई है बिल्डिंग, तो उस- इसने तेरहवें फ्लोर पे लिया था, बिल्डिंग अभी नौवें या आठवें फ्लोर तक पहुंची है, सब बर्बाद हो गया, बिल्डर ही गिरफ्तार हो गया।
जी।
क्यों? क्योंकि वो भी यही सब कर रहा था, वो भी पॉलिटिकली कनेक्टेड था ये सब। तो खैर मुंबई का ये हाल है। मुंबई अब देखते हैं संजय राउत जी कितना सेफ बना पाते हैं, सत्ता में आते हैं कि नहीं। चुनाव भी आने वाला है, चुनाव से भी संबंधित जोड़ा जा रहा है इसको। और बात यह है कि जब छब्बीस ग्यारह का हमला हुआ था तब bollywood के लिए बहुत सेफ था मुंबई, तब भी मुंह से जबान नहीं निकली थी इन लोग के।
नहीं, नहीं।
छब्बीस ग्यारह जैसा हमला हुआ था, गैंगस्टर नहीं आतंकवादी आए थे, वो भी बाहर से, और खुद मरने आए थे, और तीन दिन तक तांडव किया था पूरे मुंबई में, तब भी किसी को दिक्कत नहीं हुई थी इतना, तब भी सेफ था मुंबई। आज एक <clears throat> इनका मरा है ना, आज एक मुसलमान मरा भाई, तो इसलिए अनसेफ हो गया है।
जी।
हिंदू मरता तब कोई नहीं, हिंदू तो हिंदू तो मरता रहेगा, क्या दिक्कत।
हाँ, पूरा बॉलीवुड पूरा बॉलीवुड कल पहुँचा हुआ था वहाँ पे, कल पूरा बॉलीवुड पहुँचा हुआ था, संजय दत्त, सलमान खान, शाहरुख, करण जौहर, मतलब सारे।
अब अनसेफ है। 26 के आप समझ बॉलीवुड के इन मुसलमान स्टार्स की आप मानसिकता समझिए। आमिर खान वो शाहरुख खान बोल रहे थे कि वो इंटॉलरेंस बढ़ गई है और अब यहाँ पे रहना जो है बीवी को ठीक नहीं लगता है, अब पता नहीं क्या क्या।
हाँ, टर्की जाके बयान दे रहे थे।
हाँ हाँ वो सब सब यहाँ मुंबई में भी दिया था 2015-16 में लगातार। तो अब जो है ना इनका वाला मर रहा है ना, इसलिए अनसेफ है।
जी।
अब अपने पे आई है। जब ये दूसरों को मरवा रहे थे, राकेश रोशन, गुलशन कुमार, वो भाई गुलशन कुमार तो सीधे इसलिए मारा गया क्योंकि बहुत बड़ा हिंदूवादी आदमी था। मुंबई इंडस्ट्री में जगराता ये वो भजन सब उनके उनके बाद से देखो भजन वजन सब बंद हो गए।
हिंदू फेस था, इंडस्ट्री को कब्जा कर रखा था टी सीरीज़ ने।
खैर हम्म
भाई टी सीरीज़ अगर आपका गाना लॉन्च नहीं करेगी तो आपकी फ़िल्म नहीं चलेगी।
टी सीरीज ने कर रखा नहीं। वो देखो वो एक अलग मैटर है, आप बिजनेस में कंपटीशन करते हो, वो हिंदूवादी था तो क्या टी सी नहीं, टी सीरीज का टिप्स नहीं था, वीनस नहीं था, सब थे, सब अपना काम करते थे।
जी।
वो क्या यशराज नहीं था, यशराज म्यूजिक लॉन्च हुआ, सोनी म्यूजिक था, सोनी का एल्बम था, एचएमवी के थे गाने, सब सब करते थे, कोई दिक्कत नहीं था। उसका ज्यादा कब्जा था, उसे कैसेट सस्ते थे, उसने कॉस्ट इफेक्टिव बिजनेस किया, वो एक अलग कहानी। और पैसा सही जगह लगाया, माता वैष्णो देवी पे लगाया, हिंदुत्व को प्रमोट करने में लगाया, नए नए सिंगर्स लाके भजन गवाए, जगजीत सिंह सबसे गवाए, और अपने डिस्ट्रीब्यूशन से घर घर।
हाँ। promote करने के लिए।
जगजीत सिंह का आपको पता है सबसे बड़ा हिट एल्बम कौन सा, जिससे उनकी रॉयल्टी सबसे ज्यादा आती है, जो उन्होंने हे राम गाया था, और वो बजता रहता था सारी दुकानों में लगातार। जगजीत सिंह की गजलें जो हिट थी वो एक अलग कहानी थी, जगजीत सिंह के भजन बहुत हिट थे। खैर हर सिंगर का असली पैसा भजनों से आया है, अब वो उसमें आ, इनका गुलशन कुमार का बहुत बड़ा योगदान था, तो इसलिए भी हत्या की गई थी, वो एक अलग कहानी है। चलो, जो कर्म है, चक्र है, काल चक्र है, घूम फिर के वापस आता है। तो दिग्विजय जी, मुझे लगता है कि एक संक्षेप में बड़ी सही बात रही, और Baba Siddiqui के बहाने मुंबई और बॉलीवुड की गटर फिर थोड़ी सी खुली है, थोड़ी सी बदबू आई है, अब देखते हैं आगे क्या होता है।
एक एक बात याद आई भैया, छल के बदले छल, आज नहीं तो कल। अब मुझे लग रहा है कि अब मुझे लग रहा है कि अब इनकी बारी है, जो कभी
बहुत सही बात। नहीं, आगे किसकी बारी किसकी नहीं, उससे फर्क नहीं पड़ता। तुम जब स्वयं पावर में थे या तुम जब पावर में आने के लिए तुमने क्या किया, तो क्या पलट के आएगा?
जी।
नहीं आएगा, कहीं ना कहीं से तो आएगा, तो यही सही। तो दिग्विजय जी,
संदीप भैया आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, आपने मुझे टाइम दिया।
नहीं नहीं, आपका भी धन्यवाद, आपने हमें आमंत्रित किया।
जय श्री राम।
जय श्री राम, धन्यवाद।
ठीक, ओके भैया।